हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी चैनल टेक वेब में। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं windows eleven को आप कैसे अपने पेन ड्राइव से बूट कर सकते हैं। अगर आप अपने पीसी में windows eleven install करना चाहते हो पेन ड्राइव के थ्रू, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि क्या क्या सॉफ्टवेयर आपको यूज़ होंगे और किस तरह आप अपने पेन ड्राइव को बूटेबल बनाएंगे और किस तरह आप अपने windows eleven को अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको एक बूटेबल सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी, एक पेन ड्राइव की ज़रूरत पड़ेगी और आपको windows eleven अगर आपके पास अभी डाउनलोड नहीं है तो आपको एक लिंक मैं दूंगा जहां से आप windows eleven को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे, जहां पे मैं आपको ये प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो यहां पर अभी जो है आपको क्या करना पड़ेगा, यहां से आपको पहले windows eleven Iso file जो है वो डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने सिस्टम के अंदर। अगर आपने पहले ही की है तो आपको ये ये वाला जो windows eleven I S O है ये डाउनलोड नहीं करना है, लेकिन अगर आपके पास अभी तक windows eleven नहीं है तो तब आपको ये डाउनलोड करना है। इसकी जो लिंक है मैं फिर भी डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। और उसके बाद आपको एक जो है बूटेबल सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी। मैं यूज़ करने जा रहा हूँ Ventoy, क्योंकि Ventoy एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। ये एक मल्टी बूटेबल आपको एक पेन ड्राइव बना के देता है। ये अगर हम दूसरे सॉफ्टवेयर की बात करेंगे, चाहे रसफस हो, तो उसमें आप सिर्फ एक सॉफ्टवेयर को रख सकते हैं, लेकिन जो Ventoy है, अगर आपके पास एक से ज़्यादा ऑपरेटिंग सिस्टम है, Windows seven, eight, eight point one, ten, eleven, तो आप, आप बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें सेव रख सकते हो। उसके बाद आप उसको रन कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको इसकी जो लिंक है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा और इसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। windows eleven की जो जो लिंक है वो यहाँ पर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर बहुत सारी लिंक्स है, यहाँ पर आपको ये पहले वाली फाइल से डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद जो ये Ventoy है, Ventoy की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। जैसे ही ये Ventoy आप डाउनलोड करेंगे, दोनों को एक ही फोल्डर में रखिए और उसके बाद इसको राइट क्लिक करके Ventoy को आ, उसको एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक करेंगे और एक्सट्रैक्ट here पे क्लिक करने के बाद आपको ए और एक Ventoy यहाँ पर मिल जाएगा। उसको ओके करना है और अपनी जो यूएसबी ड्राइव है या पेन ड्राइव है उसको इंसर्ट करना है। अब इंसर्ट करने के बाद आपको यहाँ पर शो हो जाएगा पेन ड्राइव या जो भी आपके पेन ड्राइव में नाम है। और आपको क्या करना है, जो ये Ventoy है जैसे आप इंसर्ट करेंगे पेन ड्राइव, इसको रन करना है। अब रन करेंगे, रन के बाद यस करेंगे और यहाँ पे आपकी जो पेन ड्राइव वो शो हो जाएगी। जैसे मेरे पास ये थर्टी टू जी बी की पेन ड्राइव है। उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। ये यहाँ पर बोल रहा है कि आपकी जो डिस्क है वो फॉर्मेट हो जाएगी। तो जो पेन ड्राइव है, अगर आपके पास कोई इंपॉर्टेंट डेटा है उसको पहले ही कहीं और पे सेव रखें, क्योंकि ये जो अभी हम मेथड करने जा रहे हैं इसमें आपकी पेन ड्राइव डिलीट हो जाएगी। अब उसके बाद आपको येस करना है और येस के बाद आपको और येस कर देना है। अब यहाँ से आपको इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा बूटेबल बनने में और तब तक आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। लगभग एक या डेढ़ मिनट का टाइम लगभग इसमें लग सकता है। अब यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि मेरी जो अभी बूटेबल पेन ड्राइव है वो सक्सेस हो गई है। यहाँ पे मुझे मैसेज आ गया, congratulations Ventoy has been successfully installed. अब उसके बाद आपको यहाँ पे ओके करना है।
ओके करने के बाद आपको क्या करना है, जो अपने windows eleven की जो आईएसओ फाइल है उसको सिंपली यहाँ पे कॉपी करना है। और कॉपी करने के बाद जो यहाँ पे आपने कॉपी किया उसके बाद सीधे आप आएंगे अपने पेन ड्राइव के अंदर, जिसका अभी नाम है Ventoy चेंज हो गया है, और यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। ठीक है, अब पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इसमें टाइम लगेगा क्योंकि ये लगभग साढ़े चार जी बी की आईएसओ फाइल है और इसमें लगभग पाँच से दस मिनट का टाइम भी लग सकता है। अब जैसे ही आपका जो ये आईएसओ फाइल है ये विंडो ये पेन ड्राइव में सेव हो जाएगी, आपको क्या करना पड़ेगा उसके बाद मैं आपको यहाँ पे ही दिखा देता हूँ। जो windows eleven है यहाँ से आपको सिंपली इसको या तो एक्सट्रैक्ट here करेंगे, एक्सट्रैक्ट here के बाद आपको सेटअप फाइल मिल जाएगी, या आप ये जो है ये यहाँ पर सेटअप फाइल मिलेगी, आपको राइट क्लिक करके इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे और जो फर्दर प्रोसेस है वो आप करेंगे। लेकिन अगर आपको यहाँ पे कुछ एरर आता है आप सिंपली उसको बूट करेंगे, आप अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट करेंगे, Ventoy को इंसर्ट करेंगे और आपको कोई भी पहले की प्रेस नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि जो Ventoy का सॉफ्टवेयर है ये कैपेबल है, ये खुद ही आपके कंप्यूटर को बूट मोड में लेके जाएगा और आपको फर्दर स्टेप्स करने हैं windows eleven को इंस्टॉल करने के लिए। लेकिन अगर ये खुद बूट नहीं हो रहा है, आपको बहुत सारे पीसीज में बहुत सारे कीज़ होती है जैसे F two, F eight, E S C, आप डिपेंड करता है कि आपको आप कौन सा पीसी यूज़ करते हो और उसके बाद आप वहाँ से ही अपने कंप्यूटर को बूट कर सकते हो। लेकिन आज जैसे मैंने पहले भी बताया है, windows eleven के लिए कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट्स है जो आपके पीसी में होने ज़रूरी है अगर आप windows eleven अपने पीसी में रन करना चाहते हो। तो ये था आज का वीडियो एंड होपफुली आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और एक वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।